अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा, aap ki adalat. aap ki adalat में आज हम जनता की ओर से मुकदमा चलाएंगे वरिष्ठ कांग्रेस नेता और रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी पर। aap ki adalat में आज जनता की ओर से जज होंगी आउटलुक की पॉलिटिकल एडिटर स्मिता गुप्ता और aap ki adalat में जनता की ओर से मुकदमा चलाएंगे rajat sharma.
नमस्कार, aap ki adalat में आपका स्वागत है। आज मौका है यूपीए सरकार के एक साल पूरे होने का। आज कटघरे में होंगी इस सरकार की नीतियां, इस सरकार की परफॉर्मेंस। आज हम सरकार से जवाब मांगेंगे पिछले एक साल में उसने जनता के लिए क्या किया। पेश है आज का मुकदमा।
कांग्रेस नेता और रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी aap ki adalat में हाजिर हो।
अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए।
और इससे पहले कि इल्जामात और सवालात का सिलसिला शुरू करें, एक नजर डालेंगे उन कमेंट्स पर जो यूपीए सरकार के एक साल के कामकाज पर किए गए।
aap ki adalat में इल्जाम है कि कांग्रेस ने अपने एलाइज को खुश करने के लिए समझौते किए।
पहला इल्जाम तो यह है कि आपको बार-बार कॉम्प्रोमाइज करने पड़े अपने एलाइज को खुश रखने के लिए, क्योंकि कांग्रेस को एक गठबंधन की सरकार चलाने का, अलायंस की सरकार चलाने का कोई अनुभव नहीं था।
ये बिल्कुल सही है। Congress 45 years ruled with absolute clear majority, therefore it is more successful. हमारे, हमारे, मेरा सफलता ज़्यादा है, कॉम्प्रोमाइज़ तो करना ही होगा, कोalition मीन्स कॉम्प्रोमाइज़।
लेकिन आप तो आज भी इस बात के खिलाफ हैं कि कोalition की सरकार बननी चाहिए।
नहीं, मुझे तो मान लिया, मुझे मान लिया कांग्रेस पार्टी ने ये निर्णय कर चुका है जो अभी कोalition चलाना जरूरी है, क्योंकि जो फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस, जो communal forces, they are spreading their influence, वो रुकने के लिए कोalition का ज़रूरत है।
अब देखिए, कोalition चलाने से क्या होता है, आपकी सरकार के दो मंत्री, एक लालू यादव, एक रामविलास पासवान, जो बड़े इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स हैं, जब बिहार में चुनाव होता है उसके पहले पब्लिकली एक दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं।
ये तो कोalition का <clears throat> रजत जी आपका तो जानकारी है, कोalition का तो ये धर्म है कॉन्ट्रडिक्शन को मैनेज करना।
एक दूसरे को
आप देखिए ना, ये तो आप दो मंत्री का बात कर रहा है। 77 में क्या हुआ, प्राइम मिनिस्टर मोरारजी भाई, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर चरण सिंह एक दूसरा को खिलाफ सिर्फ बयानबाजी नहीं किया, चिट्ठी भी लिखा, वो डॉक्यूमेंट्स पर आ गया। तो ये कोalition में कभी-कभी ऐसा होता है।
हमने तो देखा कि पिछले दो दिन में रामविलास पासवान ने चिट्ठी लिखी, ये कहा कि बिहार में जिस तरह से अफसरों का ट्रांसफ़र किया गया वो लालू यादव के प्रभाव में किया गया है।
देखिए, ये काम राज्यपाल का है। अभी बिहार में प्रेसिडेंट्स रूल है, चाहे कौन सा जगह में कौन ट्रांसफ़र हुआ नहीं हुआ, इस पर विचार करना ये ठीक नहीं है। ये मामूली बात है, बुनियादी मामला पर सवाल होना चाहिए मेरे हिसाब से।
लेकिन कोई सरकार में एक मंत्री दूसरे मंत्री के बारे में ये कहे कि वो सरकार के लिए एम्बेरसमेंट है,
नहीं, ये तो बात मैंने कहा आपको, एग्जाम्पल भी दिया, एनडीए गवर्नमेंट भी बहुत दफ़े ऐसा हुआ, ये होता है। हमारे लिए, हमारे कोई एक्सपीरियंसेस नहीं था कोalition के लिए, तो कॉन्ट्रडिक्शन तो होगा ही।
लेकिन कैसे सरकार को आप सफल मानेंगे, उसकी उपलब्धियां गिनाएंगे, जब एक सरकार में, केंद्र सरकार में मंत्री इलेक्शन कमीशन जैसी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी के खिलाफ बयान दिए?
कारोबार कुछ नहीं हुआ इलेक्शन कमीशन को खिलाफ।
गड़बड़ ये हुआ कि कांग्रेस को अपना मुंह सी करके चुप रहना पड़ा।
नहीं, वो ये कोalition का धर्म है सबको लेना, लेके चलना। ये तो जनता का फैसला है। जनता, इंडियन इलेक्टोरेट किसी को बहुमत दे देंगे एक पार्टी को तो कोalition का कोई ज़रूरत ही होगा नहीं। जैसा हुआ 52 से 77, 80 से 90 तक, इवन प्रोविंशियल असेंबली इलेक्शन में जैसा हुआ हरियाणा में, जैसा हुआ आंध्र में, इलेक्टोरेट जब किसी पार्टी को बहुमत देंगे तब ये एम्बेरसमेंट नहीं होगा। लेकिन आपको तो चुनाव का मतलब दो होता है, एक कुछ रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट करना, दूसरा मतलब है सरकार बनाना। तो आपको चुनाव के बाद तो सरकार बनाना नहीं पड़ेगा।
लेकिन आपको मुश्किल तो होती होगी, एक मिनिस्टर की कार का शीशा टूट जाए उसके लिए आपको रात में कैबिनेट कमेटी और पॉलिटिकल अफेयर्स की मीटिंग करनी पड़े,
हाँ, तो, तो होता है, मिनिस्टर पर अटैक हुआ, हमला हुआ, तो उस पर तो होता है कभी कभी।
और बाद में फॉरेंसिक लैब की रिपोर्ट ने कहा कि उन पर कोई हमला नहीं हुआ, सिर्फ पानी के पाउच फेंके गए थे।
पानी का पहुंच भी हेवियर हो सकता है। <laughs> आप क्या बात करते हैं, दो मन पानी का पहुंच आपका सिर पर फेंक देंगे तो उनका तो इम्पैक्ट ज़्यादा ही होगा।
तो आपको ये नहीं लगता कि ये जो कोएलिशन पार्टनर्स हैं इनकी हरकतों की वजह से कांग्रेस को एम्बेरसमेंट होता है हर रोज?
देखिए, हर रोज एम्बेरसमेंट का सवाल नहीं है। हमारी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पर हम चल रहा है। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को इंटरप्रिटेशन के लिए कभी-कभी डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन हो रहा है।
एक सरकार के दो मंत्री आपस में एक दूसरे पर हर रोज आरोप लगाए, ये कौन से कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का हिस्सा है, ये बता दीजिए मुझे।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नहीं है, लेकिन बात यह है differences of opinion sometimes on issues extend to many other areas. That is, that's why I give you the example. जो दोनों लोग एक साथ लड़ा इमरजेंसी के खिलाफ, एक सरकार का प्राइम मिनिस्टर था, एक सरकार का deputy prime minister and home minister था, एक आरोप लगाया आपका लड़का वो ऐसा कुछ कर रहा है जो ठीक नहीं है, उन्होंने दोबारा दूसरा आरोप लगाया।
आज ही
वेरी सीजन पॉलिटिशियंस, prime minister, deputy prime minister.
इतना माइल्ड नहीं है। एक, एक ने कहा कि, एक ने कहा माफिया है, सर, माफियाओं का सरगना।
No, मेरे कहना यह है, नहीं नहीं, वो जो मैं जो एग्जाम्पल दे रहा हूँ वो दोनों कोई माफिया नहीं था, सीजन पॉलिटिशियंस था, दोनों सीजन पॉलिटिशियंस था, फ्रीडम फाइटर था, देश के आज़ादी के लिए लड़ाई किया था, चाहे मोरारजी भाई हो चाहे चौधरी चरण सिंह हो, लेकिन differences of opinion came to such an extent that the allegation was absolutely at the personal level.
आज ही रामविलास पासवान ने इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस पार्टी ने मदद नहीं की बिहार में सरकार बनाने के लिए, उसकी वजह से उनकी पार्टी के टुकड़े हो रहे हैं। वो आपकी सरकार में मंत्री हैं।
हम मंत्री तो है ही, बिल्कुल है, लेकिन इस मामला में कांग्रेस क्या करे? मैं तो सजेस्ट किया, हमें सजेस्ट किया कि देखिए यूपीए पार्टनर सब मिलजुल के सरकार बनाना होगा। मैं अभी भी सजेस्ट कर रहा हूँ।
आपको लगता है कि ऐसे जब इंसिडेंट्स होते हैं, जब अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट की वजह से सरकार के मंत्री बयान देते हैं, उसका पूरा असर सरकार की परफॉर्मेंस पर पड़ता है?
Limited, very limited, not in a big way, because this is a coalition government. Sometimes even in one party government you will find these differences. लेकिन कोalition गवर्नमेंट में थोड़ा इम्पैक्ट हो सकता, लेकिन ज़्यादा नहीं।
लेकिन ये माने कि अब कांग्रेस में बर्दाश्त करने की ताकत ज़्यादा बढ़ गई है। पहले कांग्रेस ऐसी चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करती थी,
बिल्कुल बढ़ गया। हमारे पास बहुमत नहीं था, मुझे सरकार चलाना पड़ा तो मुझे तो टॉलरेंट होना ही पड़ेगा। इसमें दूसरा बात क्या है,
मजबूरी है।
मजबूरी है, लेकिन करना होगा। मजबूरी के लिए हम जिम्मेदार नहीं है, हम तो बहुमत चाहता है। इंडियन इलेक्टोरेट काफ़ी देर से they are giving fractured mandate. In a complex situation you can not have a simplistic solution.
आपकी
When there is no clear mandate, जब किसी को बहुमत नहीं मिला, जब आपको कोalition पार्ट सरकार बनाना पड़ेगा, तब ये प्रॉब्लम्स कभी-कभी आ जाएंगे।
सरकार की परफॉर्मेंस को लेकर के विरोधी दलों ने बहुत सारे इल्जाम लगाए हैं। इन इल्जामात पर प्रणब मुखर्जी से सफाई मांगेंगे एक ब्रेक के बाद। aap ki adalat में आज हम यूपीए सरकार के एक साल के काम का लेखा जोखा ले रहे हैं रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी से।
aap ki adalat में इल्जाम है कि यूपीए सरकार भी एनडीए के नक्शे कदम पर चल रही है।
मुखर्जी साहब, इल्जाम यह है कि यूपीए सरकार वही गलतियां कर रही है जो एनडीए सरकार ने की थी। आपकी सरकार वही काम कर रही है जो पिछली सरकार ने किए थे।
कैसा?
आपने यूपीए की सरकार पर 1998 से लेकर 2004 तक लगातार आरोप लगाए कि आपने ऐसे लोगों को मंत्री बनाया जो चार्जशीटेड हैं। आज उसी तरह के लोग आपके यहाँ सरकार में मंत्री हैं और आप उनको डिफेंड कर रहे हैं।
मैं तो अभी प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जो कहा था लोकसभा में, मैं वही मान लिया। उन्होंने ये कहा था लोकसभा में, जब ये सवाल उठा मुरली मनोहर जोशी के लिए, उमा भारती तो सेंट्रल मिनिस्ट्री में थे, जब लाल कृष्ण आडवाणी को लेकर, तो prime minister is on record in Lok Sabha, उन्होंने ये बताया, जो पहले उन्होंने बताया, मैं भी मानने के लिए तैयार हूँ, ये ये प्राइम मिनिस्टर का जिम्मेदारी है किसको मंत्री बनाएंगे किसको मंत्री नहीं बनाएंगे, it's prerogative of the prime minister, fine. दूसरा बात उन्होंने ये कहा, जब तक गिल्टी प्रूव्ड नहीं होगा, चाहे चार्जशीट फाइल हो चाहे चार्जेस फ्रेम्ड हो, in the eye of law he is guilty, that is his performance. Therefore if you accept that position, then how they can claim that you will have to remove Lalu Prasad or you will have to remove tainted ministers?
मैं यही तो कह रहा हूं कि सरकार मनमोहन सिंह की है, प्रणब मुखर्जी की है, लेकिन पॉलिसी वही चला रहे हैं जो अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था।
Because that has not been decided. This is a legal constitutional issue. It is yet to be decided. It is a much larger issue. Can you assume before the court finds somebody guilty, convincingly, that he is guilty, mere by the filing of charge sheet, mere by framing the charges? ये तो नॉर्मल जूरिस्प्रूडेंस का बात है, रूल ऑफ लॉ का बात है
लेकिन जब आप ऑपोजिशन में थे तब आप ये कहते थे कि जिसके खिलाफ चार्जेस फ्रेम हो गए, जिसके खिलाफ चार्जशीट फाइल हो गई, उसको इस्तीफा देना चाहिए।
ना। तो इस्तीफा तो दिया नहीं, इस्तीफा दिया नहीं, उन्होंने ही तो प्रेसिडेंट क्रिएट किया।
तो इसलिए अब आपके यहाँ
हम ही तो वही प्रेसिडेंट फॉलो कर रहा हूँ, उन्होंने ही तो प्रेसिडेंट क्रिएट किया।
ये यही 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 जनता क्या है।
सिर्फ इस मामला में नहीं, सिर्फ इस मामला में नहीं, 77 का दोबारा याद दिलाना चाहूँगा। क्या हुआ बड़ौदा डायनामाइट केस में? सरकार सत्ता में आने का बाद सरकार को, मिनिस्टर को नाम मुझे मत पूछिए, पूरा केस वापस लिया। आज तो केस वापस लेने का सवाल नहीं। बड़ौदा डायनामाइट केस में जो एक्यूज था 77 में जनता सरकार को मंत्री बना, जनता पार्टी सरकार का कैबिनेट का डिसीजन लेकर उन्होंने सारे केस वापस लिए।
तो आप ये मानते हैं कि दागी मंत्रियों के मामले में वही पॉलिसीज कंटिन्यू कर रहे हैं?
नहीं, मेरा दागी मंत्री पहले तो दागी एस्टेब्लिश्ड होना चाहिए, अभी तक तो दागी एस्टेब्लिश्ड हुआ नहीं। अभी तो some sort of trial by advertisement, some sort of trial by what you call through media, it is going on. जब तक दागी फुल्ली एस्टेब्लिश्ड हो जाएंगे कोर्ट का वर्डिक्ट से, तो अब ये सवाल नहीं उठेंगे।
जनता में बहुत सारे लोग हैं जो आपसे सफाई मांगना चाहते हैं। जी हाँ, आपका सवाल।
मेरा प्रणब मुखर्जी से सवाल ये है कि जो एनडीए गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ थी, जिस तरह से उन्होंने दागी मंत्रियों को नहीं हटाया, उसी तरह से आप भी दागी मंत्रियों को नहीं हटा रहे हैं। और दूसरा, नैतिकता नाम की कोई चीज़ नहीं है क्या? नैतिकता भी तो कुछ होती है।
अब बिल्कुल नैतिकता आ रहा है, लेकिन आपको ये भी सोचना होगा जो नैतिकता क्या है। कोई जिम्मेदारी खुद लेंगे। लाल बहादुर शास्त्री रेलवे एक्सीडेंट हुआ, रिजाइन किया, ये उनका असेसमेंट था, लेकिन it can not be a precedent in a country like India. In a year at least minimum 4, 5, 6 railway accidents take place. Like musical chair, you cannot go on changing. Therefore, there is a limit. Question is that we suggested, let there be a code of conduct accepted. Let the NDA government was then in power when Election Commission suggested this. मैं खुद मेरा पार्टी का रिप्रेजेंट किया, मैं रिटन सबमिशन किया। रिटन सबमिशन में ये कहा कि कानून बदलिए। जब कानून बदल जाएंगे, जब डिस्क्वालिफिकेशन में ये आप क्लॉज ऐड करेंगे, ये चार्ज फ्रेम होने से, अभी क्लॉज क्या है, minimum 2 years imprisonment on the allegations of moral turpitude, तो अब आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। आप ये कानून चेंज करके ये बताएंगे, इसी पर डिबेट होना चाहिए, नेशनल कॉन्सेंसस होना चाहिए।
आप बात कर रहे हैं, आप बात कर रहे हैं कानून का, और जनता के लोग जो बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं मॉरलिटी का।
नहीं, मॉरलिटी का सवाल तो है ही, लेकिन मॉरलिटी का सवाल can not be applicable only to one side.
तो क्या करेगी आपकी सरकार? क्या आपका कोई एजेंडा है इस तरह का कानून बनाने का?
प्राइम मिनिस्टर खुद कहा, प्राइम मिनिस्टर कहा इसी पर चर्चा होना चाहिए, ये कॉन्सेंसस बनना चाहिए।
ये तो बहुत गोलमोल बात हो गया कि कंसेंसस होना चाहिए।
नहीं, गोलमाल बात ही तो होगा, गोलमाल बात ही होगा, क्योंकि अभी तक आपका देश के जो कानून है, ये कानून को मुताबिक आपको चलना पड़ेगा।
स्पेसिफिक
It is rule of law, it can not be individual perception.
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप, मैं पूछ रहा हूं कि ये कानून बनाएंगे, क्या सरकार ने फैसला किया कि कानून परसेप्शन है, लोग सोचते हैं ऑल पार्टी मीटिंग होगी, लेकिन क्या सरकार की थिंकिंग क्या है, इस पर कानून बनाना चाहिए?
नहीं, सरकार, मेरा पार्टी जब सरकार में नहीं थी तब भी तो मैं सपोर्ट किया। कांग्रेस पार्टी का ओर से मैं ये प्रपोजल किया दिया जब द then law minister था, I think Jana Krishnamurthy, he was then law minister. Election commission का सिफारिश लेकर जब ऑल पार्टी का मीटिंग हुआ था, कांग्रेस पार्टी से हमें कहा कि हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
क्योंकि इस सवाल को लेकर के ऑपोजिशन ने पार्लियामेंट की कार्रवाई नहीं चलने दी।
देखिए, ये बात अलग है, पार्लियामेंट का कार्रवाई क्यों नहीं चला, इनका पूरा जिम्मेदारी उनका है। मिनिस्ट्री बनने का बाद, प्राइम मिनिस्टर का स्पीकर इलेक्शन का बाद जो पहला काम है, वो पहला काम है प्राइम मिनिस्टर खड़ा होकर मिनिस्टर को इंट्रोड्यूस करें। ये हुआ नहीं this साल। It has never happened in the history of India, क्योंकि शुरू से फॉर्मली मिनिस्टर को इंट्रोड्यूस, इंट्रोडक्शन भी उन्होंने होने नहीं दिया। सो ये प्री प्लान था, ये बात बिल्कुल।
वो तो कह रहे हैं कि ऑपोजिशन का गला घोट दिया, आवाज़ नहीं निकलने देते आप लोग, उनको बोलने ही नहीं देते पार्लियामेंट में।
कैसे कैसे बोलने नहीं देता, कैसे बोलने नहीं देता? लोकसभा का रिकॉर्ड्स है, अभी कभी देखा लोकसभा रिकॉर्ड्स में कोई एक प्रेसिडेंट आप देखा सकता ये क्वेश्चन our stall call के अटल बिहारी वाजपेयी जी को, एल के आडवाणी को पूरा पंद्रह मिनट बोलने दिया इसी सेशन में? कभी हुआ? क्वेश्चन हुआ, डिसरप्टेड हुआ, with pin drop silent Advani ji was heard. Then it was found that perhaps Mr. Advani is carrying the show. L.K. Advani intervened on the same subject. ये कौन सा मामला है? I am sorry.
आप कह रहे हैं कि जो ट्रेजरी बेंचेस हैं, इसमें जो आपके एलाइज हैं, इनकी तरफ से कभी हैकलिंग नहीं होती।
नहीं नहीं, बिल्कुल हुआ, बिल्कुल हुआ। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि इंटरप्शन नहीं हुआ, लेकिन हमें कोशिश किया, हमें कोशिश किया, हमें कहा जो जो भी मुद्दे पर आप विचार चाहिए, चर्चा चाहिए, मैं सरकार के ओर से लीडर ऑफ the house के हैसियत से मैं तैयार हूँ। जो भी पार्लियामेंट का रूल्स के मुताबिक डिस्कशन हो सकता, स्पीकर अम्पटीन नंबर ऑफ टाइम्स कहा था।
पब्लिक की तरफ से मैं आपको एक बात कह सकता हूं, जब एनडीए की सरकार थी हम देखते थे कि कांग्रेस के लोग हंगामा करते हैं, वेल में उतर आते हैं, कार्रवाई नहीं चलने देते।
कितना रोज हुआ
ये तो आप हिसाब बता सकते हैं कितने रोज हुआ।
मैं बता सकता हूं, मैं बता सकता हूं कि मैं था, मैक्सिमम दो रोज, तीन रोज, चार रोज, पांच रोज हुआ। आप एक सेशन बताइए, 98 से हर साल में तीन सेशन होता है। 98 से 2004 साल तक एनडीए सरकार में थी। आप एक सेशन बताइए जो पूरा सेशन बिल्कुल खत्म हो गया।
आपको लगता है वो लोग भागते हैं डिस्कशन के नाम से, डिस्कस करना नहीं चाहते?
बिल्कुल, और क्या कहेंगे, कौन सा डिस्कशन किया आपने बताइए। उन्होंने, मैं पहला सेशन का बात कर रहा हूँ, ये ड्राउट हो रहा है, महाराष्ट्र में ड्राउट है, आंध्र में ड्राउट है, इसका बात चर्चा होना चाहिए। एग्रीकल्चर मिनिस्टर वाज रेडी। उन्होंने कहा एग्रीकल्चर मिनिस्टर का बात मानने के लिए हम तैयार नहीं हूँ, प्राइम मिनिस्टर को बयान देना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर कहा मैं बयान देंगे, उसी रोज हंगामा करके हाउस बंद कर दिया। एक दफे नहीं हुआ। इंटरनल सिक्योरिटी पर डिस्कशन के मोशन नोटिस उन्होंने दिया। होम मिनिस्टर आया, उन्होंने कहा होम मिनिस्टर के साथ साथ प्राइम मिनिस्टर को भी इसी पर <clears throat> वक्तव्य देना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर कहा ठीक है, मैं भी इंटरवेन करूंगा। चर्चा ही नहीं हुआ।
इस
उनका motion, I am not talking of our motions, I am talking of उनका मोशन जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में तय हुआ था, टाइम एलोकेट हुआ था, डेट फिक्स्ड हुआ था, मिनिस्टर को पास नोटिस चला गया। क्या कहें,
इस सेशन में जो बॉयकॉट हुआ उसके लिए उनका कहना है कि हम बात करने को तैयार थे, प्रधानमंत्री के इनिशिएटिव पर प्रधानमंत्री और आडवाणी के आपस में बात हुई, रास्ता निकल रहा था, लेकिन 10 जनपद के इशारे पर उसमें फिर से गड़बड़ हो गई।
बिल्कुल बेबुनियाद बात है। मैं आपको पूरा क्रोनोलॉजी बताना चाहूँगा। जब हंगामा हुआ तो कुछ रिपोर्टर्स मेरे कमरा में आया, मेरे पार्लियामेंट कमरा में, लोकसभा लीडर का कमरा में। उन्होंने कहा कि आप प्राइम मिनिस्टर का ओर से कोई रिक्वेस्ट करेंगे तो लगता है जो हो जाएंगे। मैं प्राइम मिनिस्टर को कहा, प्राइम मिनिस्टर खुद बात किया leader of the opposition Lok Sabha Advani ji के साथ, जसवंत सिन्हा जी के साथ, उसके बाद जसवंत सिंह जसवंत सिंह जी के साथ, उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी के साथ। उन्होंने कहा सीरियस टॉक्स नहीं, तो सीरियस टॉक का मतलब क्या होता है? प्राइम मिनिस्टर खुद कहा आप आइए पार्टिसिपेशन में भाग लीजिए, लीडर ऑफ द हाउस का कोई वैल्यू नहीं है, सारी value leader of the opposition का ही होगा। As leader of the house at least half a dozen time I requested them, speaker has requested them almost daily routinely. तो आप सारे इंस्टीट्यूशन को डिवैल्यू करेंगे तो ये कैसे चलेगा?
उन्होंने कहा हम तो तैयार थे हाउस में आने के लिए, लेकिन अंबिका सोनी ने स्टेटमेंट दिया, प्रधानमंत्री के मीडिया एडवाइजर ने।
कहां तैयार थे? नहीं नहीं, अंबिका सोनी का स्टेटमेंट का prime minister is requesting you, speaker of the Lok Sabha आपको पास अपील कर रहा है, लीडर ऑफ द हाउस आपका पास अपील कर रहा है, ये अपील का कोई वैल्यू नहीं है। कमाल है।
बहुत सारे इल्ज़ाम ऑपोजिशन ने लगाए हैं, उन्होंने कहा कि विंडिक्टिव है आपकी सरकार, इसको लेकर के हम आपसे सफाई मांगेंगे एक ब्रेक के बाद। aap ki adalat में आज कटघरे में मौजूद हैं रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी।
aap ki adalat में आरोप है कि यूपीए सरकार ने विरोधी दलों के प्रति बदले की भावना से काम किया।
ये इल्ज़ाम लगा है विरोधी दल के नेता एल के आडवाणी की तरफ से। उन्होंने कहा कि जो आपकी सरकार है ये विरोधी दलों की तरफ विंडिक्टिव होकर काम कर रही है।
कैसे?
उन्होंने कहा कि रक्षा मंत्री के मामले में आपके मंत्रालय ने, डिफेंस मिनिस्ट्री ने एफिडेविट फाइल किया कोर्ट में और कहा कि इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, उन्हें क्लीन चिट दे दिया। लेकिन जब उन्होंने इस बात को पब्लिकली कहा तो आपने एक और एफिडेविट फाइल किया जिसमें उनके ऊपर नए इल्जाम लगा दिए गए।
पहले बात मैं कहूँगा, जो एफिडेविट मैंने पहले दिया वो एफिडेविट पब्लिक डोमेन में है। वो 17 पेज डॉक्यूमेंट में कहाँ किसको क्लीन चिट दिया, मेहरबानी करके मुझे बताइए। पहला बात यह है। दूसरा बात है, जब ये एफिडेविट फाइल्ड हुआ फोर्टीन टेंथ मार्च में फाइल्ड हुआ, फोर्टीन मार्च में कोर्ट का पर ये आया। कोर्ट वो जो एमिकस क्यूरी होता है कोर्ट का हेल्प, फ्रेंड ऑफ कोर्ट, उन्होंने कहा कि मुझे देखकर, एफिडेविट देखकर लगता है ये सारे पॉइंट्स एड्रेस नहीं किया, इवेसिव सारे पॉइंट्स एड्रेस नहीं हुआ। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा ठीक है, मैं दूसरा एफिडेविट, सप्लीमेंट्री एफिडेविट फाइल करेंगे। तो सप्लीमेंट्री एफिडेविट फाइल किया। Affidavit ministry of defence file किया किस लिए? सुओमोटो नहीं, एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन केस हुआ। ये सरकार बना 22 मई, 15 जून किसी ने वन मिस्टर धनंजय चौहान, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक public interest litigation case file कर दिया। 25 अक्टूबर सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टिव दिया यूनियन सरकार को कि आपका जो कुछ कहना है तीन मामला पर, एक आप कोई कार्रवाई नहीं किया पीएसी के रिपोर्ट पर, कोई कार्रवाई नहीं किया सीवीसी के रिपोर्ट पर, कोई कार्रवाई नहीं किया वो जो तहलका एक्सपोज हुआ ये इसी पर, तो आपका जो कुछ कहना है आप थ्रू एफिडेविट कहिए। Directive of Supreme Court, union government affidavit file किया।
14 से फिफ्थ अप्रैल तक, 14 मार्च से फिफ्थ अप्रैल तक किसी ने कोई कुछ नहीं कहा। Suddenly somebody started saying fifth April George Fernandes को एक क्लीन चिट मिल गया,
जो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगा उनका ये।
नहीं नहीं, बिल्कुल क्लीन चिट मिलने का सवाल कहाँ, वही एफिडेविट में है five cases have been referred to CBI for investigation. Now if somebody feels that cases are investigated by CBI against me and it is a clean chit, I have nothing to say.
Mukherjee साहब मेरे पास में,
मेरे खिलाफ सुनिए, मेरे खिलाफ इन्वेस्टिगेशन हो रहा है और मैं कहूँगा ये मेरा क्लीन चिट है तो ठीक है, let him tell that it is a clean chit to him. I did not join issues. What I simply pointed out, affidavit was a statement of facts, what action has been taken on the reports for which Supreme Court wanted to know, we gave them.
मुखर्जी साहब ये 14 अप्रैल का लॉ मिनिस्टर हंसराज भारद्वाज का स्टेटमेंट मेरे पास में है। उन्होंने कहा कि उनके मंत्रालय ने जो एफिडेविट भेजा था उसे रक्षा मंत्रालय ने, डिफेंस मिनिस्टर ने बदल दिया।
सही कहा, मैं तो खुद कहा था ये थोड़ा चेंजेस हुआ, चेंजेस के बाद भी अटॉर्नी जनरल को पास भेजा। Chronologically if you go, Bhardwaj is right, there were certain changes.
George Fernandes का ये भी कहना है कि फूकन रिपोर्ट ने उन्हें क्लीन चिट दिया और उस रिपोर्ट को आपने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया।
क्यों क्यों करेंगे रिपोर्ट एक्सेप्ट? मैं उनको कहा, वो जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस था उनका, चार टर्म्स ऑफ रेफरेंस था, ये इस ट्रांजैक्शन में कुछ गड़बड़ हुआ कि नहीं हुआ आप देखो, दूसरा कोई रिस्पॉन्सिबल है कि नहीं ये देखो, तीसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करो, चौथा वो जो तेहल का एक्सपोजर हुआ वो कैसा हुआ। तो उन्होंने कहा मैं सिर्फ एक देखूंगा, दो तीन नहीं देखूंगा। Item terms of reference number two, terms of reference number three, I am not going to examine it, I will examine it later. Investigation is a composite one. जो तीन चार मुद्दे उनके पर है, इंग्रेडिएंट्स है, वो सबको एक साथ लेकर आपको कोई कंक्लूजन में आना पड़ेगा। आपने पहले ही एक आइटम टर्म्स ऑफ रेफरेंस लेके किसी को कहेंगे ये मैं आपको बिल्कुल क्लीन चिट दे दिया। 47 months have been taken, 41 months have been taken by the commission to prepare a 47 page report, and that is too incomplete.
तो वो रिपोर्ट का मुद्दा क्या है? सारे मामला सीबीआई को पास इन्वेस्टिगेशन के लिए भेज दिया। सीबीआई इन्वेस्टिगेशन करने के बाद क्लीन चिट कौन देगा? क्लीन चिट तो देगा कोर्ट। इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, अभी प्रोसिक्यूशन ट्रायल शुरू नहीं हुआ, किस लोग बोल रहे हैं हमको क्लीन चिट मिल गया।
उन्होंने ये भी कहा कि जस्टिस फूकन को बदनाम करने के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री से वो पेपर लीक कर दिया जिसमें ये पता चला कि उन्होंने इंडियन एयरफोर्स के प्लेन से ट्रैवल किया था।
कुछ लीक नहीं किया, मैं खुद पार्लियामेंट में स्टेटमेंट किया। पार्लियामेंट में स्टेटमेंट करना लीक नहीं है। जब आउटलुक मैगजीन में आया, पार्लियामेंट में शोर मचा, तब तो मैं पार्लियामेंट में स्टेटमेंट करके कहा जी ये बात ठीक है।
सवाल सिर्फ गवर्नमेंट की इंटेंशन का है। ऑपोजिशन का इल्ज़ाम ये है कि ये सरकार अपने समर्थकों के केसेस विड्रॉ करने की कोशिश कर रही है, अदालत ने रोका हुआ है, और जो विरोधी दल के लोग हैं उनके खिलाफ एक के बाद एक नए केस खोले जा रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा बात नहीं है, किसी के पास केस नहीं खुला। ये जो देखिए तेहलका का सारे मामला चला गया सीबीआई के बारे में,
अरुण शौरी का केस तो आपने अभी खोला, सेंटोर।
क्या खुला? सीएसी का रिपोर्ट आया, Comptroller and Auditor General has made adverse comment. Finance minister house में कहा it will have to enquired into. उसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा तो देखना होगा।
ऑपोजिशन का स्टेटमेंट, ऑपोजिशन का स्टेटमेंट ये है कि चूंकि ऑपोजिशन के लोगों ने दागी मंत्रियों का मामला उठाया था, उसको काउंटर करने के लिए उनके मंत्रियों के खिलाफ ये केसेस खोल दिया।
सीएजी का रिपोर्ट तो आप इग्नोर नहीं कर सकता। हाँ, तो बात ऑपोजिशन का सही है, लेकिन उन्होंने मेहरबानी करके बताइए, Rajiv Gandhi was killed on 21st May 1991 and Rajiv Gandhi was made accused number 1 in a case of Bofors case, accused number 1. The man was not spared even after 12 years of his death. And वो लोग आज आरोप लगा रहा है कि आप विंडिक्टिव है। मैं इंदिरा गांधी का बात नहीं कर रहा हूं, मैं वो बात नहीं कर रहा हूं। Indira Gandhi before 77 she was Prime Minister of India for 11 years and Manipur में एक कमीशन बैठा, तिरखा कमीशन। तिरखा कमीशन इंदिरा गांधी को नॉन बेलेबल वारंट देकर दिल्ली से इम्फाल ले गया था। एलिगेशन क्या था ना, एक आदमी को पुलिस अरेस्ट किया फॉर पेटी थेफ्ट केस, लेकिन वो जो कमीशन का जज था तिरखा साहब, उन्होंने ये कंक्लूड किया कि ये मामला को विचार करने के लिए, और वो कैसा थे, कौन सा सामान थेफ्ट हुआ, वो कुछ अंडा Few kgs of rice and a few saris a person stole from his neighbour's house. लेकिन वो कमीशन में केस आया एंड कमीशन का चेयर ये केस डिस्पोजल हो नहीं सकता जब तक इंदिरा गांधी जो इमरजेंसी डिक्लेयर किया वो इम्फॉल आके इस मामला में एविडेंट वो कोर्ट का before court like your आपका अदालत, he will have to appear. Indira Gandhi was dragged from Delhi to Imphal in 1978 by Tirkha Commission. I'm not talking of that. It is no question of vindictiveness. There are certain legal courses are to be taken. But before they throw stones to others, मेरे उनका यही कहना है कि आप कम से कम मिरर को पास जाकर आपका फेस देख लीजिए।
आप ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो इंदिरा गांधी के साथ किया था, राजीव गांधी के साथ किया था, आज उसका बदला ले रही है आपकी सरकार?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बदला का सवाल ही उठता नहीं, ये कानून के मुताबिक करना ही पड़ेगा। बदला का सवाल नहीं, लेकिन विंडिक्टिव का एलिगेशन आना नहीं चाहिए, कोई विंडिक्टिवनेस नहीं है।
हम चर्चा कर रहे थे जो विरोधी दलों ने आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाए, लेकिन कुछ ऐसे कोएलिशन पार्टनर्स हैं जो आपके साथ हैं, जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने भी बहुत सारे सवाल पूछे हैं, बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए हैं सरकार के एक साल के परफॉर्मेंस पर। इस पर सवाल पूछेंगे, सफाई मांगेंगे एक ब्रेक के बाद। aap ki adalat में आज हमारी चार्जशीट है यूपीए सरकार के एक साल के कामकाज पर और सफाई दे रहे हैं डिफेंस मिनिस्टर Pranab Mukherjee.
aap ki adalat में इल्जाम है कि कांग्रेस ने उसे सपोर्ट करने वालों को नाराज कर दिया।
मुखर्जी साहब, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपकी सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं। एक है मुलायम सिंह यादव, उन्होंने इल्जाम लगाया कि इस सरकार के रहते उनके फोन टैप किए जा रहे हैं।
वो तो बिल्कुल होम मिनिस्टर साहब कहा दिया कि ऐसा कुछ हुआ नहीं, कोई किसी का फ़ोन टैप नहीं हुआ।
उन्होंने कहा कि मैं इसके सबूत पेश कर सकता हूं जब जरूरत पड़ेगी।
नहीं, तो जब सबूत पेश करेंगे बिल्कुल होम मिनिस्टर साहब देखेंगे, लेकिन ये सवाल पार्लियामेंट भी उठा तो होम मिनिस्टर साहब कहा दिया।
एक दूसरी नेता है उत्तर प्रदेश की मायावती, उन्होंने कहा कि सीबीआई इस सरकार के इशारे पर मुझे हैरेस कर रही है।
मैं तो कहा जो सीबीआई को जो काम है वो बहुत इंडिपेंडेंट काम है, ऑटोनोमस है, सीबीआई को पास बहुत ऑटोनॉमी है। उन्होंने ये सवाल उठाया, हम लोकसभा में भी उठाया, राज्यसभा में भी उठाया। राज्यसभा में मायावती जी खुद as she is the member of Rajya Sabha, she explained her position, लेकिन we are not influencing CBI in any way.
उन्होंने तो कहा कि वो अगर सीबीआई को आपने रास्ता नहीं बताया उनको मदद करने का तो वो सपोर्ट विड्रॉ कर लेंगी।
नहीं तो देखिए कौन सा पार्टी सपोर्ट करेंगी कि नहीं करेंगी इसी पर तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी जो एक्शन होता है वो एक्शन तो वॉलंटरी एक्शन होता है, तो उन्होंने क्या करेंगे ये तो उनकी पर डिपेंड करेगा। लेकिन मैं इतना ही बताना सकता हूँ कि किसी को पर किसी को हैरास करने के लिए, चाहे किसी को खिलाफ काम करने के लिए, कोई कार्रवाई करने के लिए सीबीआई को कोई इंस्ट्रक्शन कहीं कोई नहीं दी गया, वो दे, दे भी नहीं सकता।
लेकिन मुखर्जी साहब, कोई तो वजह होगी। वो लोग जो आपकी सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं, वो मुलायम सिंह जो सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं, वो मायावती जो सरकार को सपोर्ट कर रही हैं, ऐसे लोग सरकार पर इल्ज़ाम लगाएं।
नहीं, वो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जो किसी का फ़ोन टैप हो रहा है, वो किसी को सीबीआई को लेकर हैरेसमेंट हो रहा है, ऐसा बात नहीं है।
मायावती जी ने अपने एक क्वेश्चन रखा था कि साहब मेरी तो दलित पार्टी है, इसलिए उसकी अध्यक्ष हूँ, मेरे खिलाफ तो असेट्स का असेसमेंट करा करके ये सारे एलिगेशंस लगा के मेरे पर मुकदमा चलाया जा रहा है, और जो पार्टियां हैं उनके अध्यक्षों के खिलाफ जिनके पास इनकम से कहीं ज़्यादा उनके पास वेल्थ है नोन सोर्सेज से, उनके खिलाफ ऐसी कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है? क्या आपकी पार्टी ऐसी कोई कार्रवाई करेगी?
नहीं, कोई कॉन्क्रीट चार्ज आएंगे ये तो सरकार का काम नहीं, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का टैक्स डिपार्टमेंट का स्टैट्यूटरी राइट्स है। ये किसी को पास वो टैक्स इवेशन का कोई इंफॉर्मेशन आएंगे तो तो जांच पड़ताल उन्होंने नहीं करेंगे। सरकार तो बिल्कुल इस मामले में सरकार का क्या काम।
लेकिन मायावती जी के साथ ऐसे अन्याय क्यों हो रहा है? क्योंकि जब लालू यादव राबड़ी देवी का इनकम टैक्स का केस आया तो सरकार ने की तरफ से इनकम टैक्स ट्राइब्यूनल ने कोर्ट में कहा कि इनको केसेस विड्रॉ करना चाहते हैं।
नहीं नहीं, वो तो केस का ट्राइब्यूनल के पास केस विड्रॉ करने का सवाल कभी जब हार चुका है, कभी कभी ऐसा हुआ, ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है, उन्होंने देखेंगे ये केस जीतने का सवाल है कि नहीं है। ऐसा बहुत सारे केस है, आप जाएंगे तो इनकम टैक्स ट्रिब्यूनल में देखेंगे, फर्स्ट ट्रिब्यूनल में हार चुका तो दूसरा अपील, सेकंड अपील करेंगे कि नहीं करेंगे, ये जिम्मेदारी उनकी पास है, वो ही they can apply their own discretion.
Mayawati ji कह रहे हैं कि उनके खिलाफ केसेस इसलिए इंस्टीट्यूट किए गए क्योंकि वो एक दलित हैं,
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं। केस तो शुरू हुआ एनडीए का ज़माना में, केस थोड़ा यूपीए के ज़माने में शुरू हुआ।
लेकिन विड्रॉ करने की कोशिश हुई यूपी के ज़माने में।
नहीं, विड्रॉ ना विड्रॉ हो रहा है ना हैरेसमेंट हो रहा है। एक साथ तो दो एलिगेशन हो नहीं सकता। एक तरफ एलिगेशन हो रहा है सीबीआई के लेकर हैरासमेंट हो रहा है, दूसरे एलिगेशन आ रहा है जो केस विड्रॉ कर रहा है, तो दोनों एक साथ कैसे चलेगा? ये भी तो एक कॉन्ट्राडिक्शन है।
मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी जो आपकी सरकार को सपोर्ट कर रही है, उसके महासचिव प्रकाश कारत ने क्या कहा सरकार के काम के बारे में? उन्होंने कहा कि कुछ मामलों में तो सरकार जिद पर लगती है, हम सरकार से सिर्फ बात करके संतुष्ट नहीं होंगे, हम जनता में जाएंगे और सरकार के जन विरोधी फैसलों की जमकर मुखालफत करेंगे।
देखिए, सीपीएम के साथ इसीलिए तो उन्होंने सरकार में पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन जब कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना उनके साथ सलाह करके ही बना। ये तो आपका सबको ही जानकारी है कि कुछ इकोनॉमिक इश्यूज पर, कुछ इकोनॉमिक मुद्दे लेकर सीपीएम, सीपीआई और लेफ्ट पार्टी से कांग्रेस का थोड़ा डिफरेंसेस है।
अगर उनके स्टेटमेंट देखें, वो कहते हैं कि सरकार के साथ हनीमून खत्म हो गया, सरकार अपनी मनमानी कर रही है।
नहीं, उसके बाद भी हमें उनसे चर्चा किया, एटीन का मीटिंग में भी उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया, लेकिन हर एक पॉलिटिकल पार्टी का जो विचार है वो विचार तो उन्होंने रखेंगे, साथ साथ ये भी तो आपको मानना पड़ेगा कि हमें सीपीएम लेफ्ट पार्टी को सपोर्ट ले रहा है सेंटर में, साथ साथ हमें लड़ाई भी कर रहा है, चाहे बंगाल हो, चाहे केरला हो, चाहे त्रिपुरा हो। अभी भी day after tomorrow 81 municipal corporations में सीपीएम को साथ तो कांग्रेस लड़ रहा है बंगाल में।
तो वेस्ट बंगाल में उनके साथ लड़ेंगे और यहाँ उनकी मदद लेकर सरकार चलाएंगे।
यही तो पॉलिटिकल कॉन्ट्रडिक्शन है, ये कॉन्ट्रडिक्शन का मैनेज तो करना होगा। ये तो कॉन्ट्रडिक्शन का मैनेज हो रहा है, ये थियोरेटिकल नहीं है, ये प्रैक्टिकल है। इसीलिए तो मैंने आपको कहा कि आप लास्ट एक साल आगे जाइए, last year around this time we fought against each other bitterly. उन्होंने केरला से कांग्रेस को बिल्कुल हरा दिया, कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिला, कांग्रेस को एक अलायंस का मुस्लिम लीग का एक सीट मिला। Out of 19 seats every seat was occupied by them. In tenth of May nineteen, uh, two thousand four Bengal में we increased our strength from 3 to 6, all three at the cost of CPM. But उसके बाद भी ये टेंथ में हुआ, थर्टीन में रिजल्ट निकाला, उसके बाद भी ट्वेंटी फर्स्ट मई में यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस बन चुका है। ये कॉन्ट्रडिक्शन तो होगा ही, ये कॉन्ट्रडिक्शन को मैनेजमेंट करना ही तो कोalition का धर्म है।
बहुत से लोग लगता है ये जो कॉन्ट्रडिक्शन है ये मैनेज तब तक होगा जब तक वेस्ट बंगाल में असेंबली के इलेक्शन नहीं होंगे। असेंबली के इलेक्शन के मौके पर सीपीएम आपसे सपोर्ट विड्रॉ कर लेगी।
मेनी पीपल्स ये विशफुल थिंकिंग भी हो सकता, प्रैक्टिकल भी हो सकता। Let us wait till 2006।
आज आप भविष्यवाणी करने के लिए तैयार नहीं हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तो एस्ट्रोलॉजर थोड़ा ही हूँ।
जो भी अभी डिस्कशन चल रहा था उसमें वो केवल कोalition धर्म की बात कर रहे थे, कर्म की बात तो हुई नहीं कि गवर्नमेंट ने कर्म क्या किए पूरे साल भर में, उसकी बात ही नहीं हुई। शुरू में ज़्यादा लग रही है।
फाइनल राउंड में अगर आपको दो चार पांच सेंटेंसेस में बताना हो कि आपकी सरकार की सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या रही पिछले एक साल में।
UPA government has been able to restore the normalcy which is the essence of Indian culture. That is diversity, unity in diversity, mutual respect. वो तो बिल्कुल खत्म हो गया था, ये रिस्टोर हुआ। Economy has been is robust now. It is posing for serious growth. That's why leader of the opposition extended his hand of cooperation to Prime Minister. I only wished that if this cooperation was extended during the passage of pat-, patent bill, I would not have to spend so many <laughs> hours through, uh, tortuous negotiations. That should have been done. Change of side should not be the change of atti-, attitude and approach, especially on basic national issues. Therefore, we have been able to reduce the tension which prevailed in various social sectors to a considerable extent. Economy is moving. We are going in the right direction, and if we are able to carry on with this policy, what they dreamt of, 8% GDP growth. I have also accepted, we have also accepted, this country requires 8% GDP growth. They failed to do so. We are achieving it. We will be able to achieve it.
ये थे जनता के इल्जामात यूपीए सरकार पर और सरकार की तरफ से डिफेंस मिनिस्टर प्रणब मुखर्जी की सफाई। ब्रेक के बाद हम देखेंगे जनता के जज का फैसला। आज हमने जनता की तरफ से मुकदमा चलाया, यूपीए सरकार पर एक साल के कामकाज का हिसाब मांगा और सफाई दी डिफेंस मिनिस्टर प्रणब मुखर्जी ने। अब वक्त है आज की कार्रवाई पर आज की जज स्मिता गुप्ता के फैसले का।
यूपीए सरकार का पिछले एक साल का कार्यकाल आमतौर से ठीक ही चल रहा है। लोगों में इसकी छवि साफ सुथरी प्रोफेशनली रन सरकार की है, पर इस सब में कभी ऐसा लगता है कि वह आम आदमी जिसके नाम पे इस सरकार आई थी कहीं खो सा गया है। आज मंत्री जी ने इकोनॉमिक बूम का जिक्र किया, मगर वामपंथियों का इल्ज़ाम कि इस इकोनॉमिक बूम सिर्फ रईसों के लिए हुआ है, इसका जवाब मंत्री जी नहीं दे पाए। नौकरियां तो जुटी पर हैसियत वालों के लिए।
दूसरी बात, एक साल सरकार चलाने के बाद ऐसा लगता है कि कांग्रेसियों मारे बंधे गठबंधन में बैठे हैं मनमोहन सिंह और सोनिया गांधी के बावजूद। मंत्री जी ने आज सफाई देने की कोशिश तो की, मगर कभी-कभी लगता है कि कांग्रेस ही नहीं चाहता है कि यह सरकार इस तरीके से पाँच साल तक चलते रहे, जहां रोज वामपंथी सरकार को टोकते रहे या राष्ट्रीय जनता दल का सपोर्ट उन्हें लेना पड़े।